नमस्कार आप देख रहे हैं निउज आपका पहली बार मुडवेड के बाद सुरक्षा बलों के ड्रोन केमरे में कैद हुए हैं मुडवेडी अपने साथियों को कंधे में ढोते हुए दिखाई दिये हैं पहले चरन के मदान के दोरान बिजापूर के पदेडा के दक्षिन में पुलिस नकसलियों के बीच हुए मुडवेड का ड्रोन वीडियो सामने आ गया है जिसको आप स्क्रीन में देख सकते हैं मुडवेड में सेगरो नकसली भागते हुए दिखाई दे रहे हैं साथी उनके पास उनके साथियों का सो भी दिख रहा है बिजापूर पुलिसया दवा कर रही है कि 10 मिनट तक चली मुडवेड में 2-3 नकसली मारे जा चुके हैं जिनके सौ को उठा कर नकसली भाग निकले मोके से खून के धब्बे भी वहाँ पर मिले हैं मिली जानकारी कनुसार, स्यार पीएप, डी और एक कमपनी कमांडर अंसुल सुरीबंसी और सुनिल कुमार सहाया कमांडेंट के नेत्वित्व में केरी पुबल 85 बटालियन ने बहादूरी से लड़ते हुए नकसलीों को ख़ड़ दिया इस मुढबेड में जवानों ने तीन से जादा नकसलीों को मार गिराया गया है ऐसा दवा किया जा रहा है ड्रोन से आई तस्बीरों में साब साब दिखाई दे रहा है कि लगभग 100 से 120 वर्दी और हत्यार धारी नकसली भागते हुए तीन से चार डेट बोड़ी लटका कर ले जाते हुए नजर आ रहा है बताय जा रहा है कि सुरक्षा बलों के इंतिजार में सेकरोड नकसली जंगलों में घात लगा कर बैठे थे मगर जिस जगह पर नकसली भारे संख्या में थे वहाँ सुरक्षा बल नहीं गुजरे जिसके बज़े से सुरक्षा बलों को भारी नुकसान नहीं हुआ और वह बच गये आपको एक पूरानी वीडियो दिखाना चाहूंगा जिसमें मुआदी तवारा सेना के ड्रोन को मार गराया गया था उसके बाद मुआदी दुआरा वीडियो जारी कर क्या कहा गया था देखिये आप आपको बता दे कि कुलहान के जंगलों में भी मुआदियों के गतिवीदियों को देखने के लिए ड्रोन का इस्तमाल किया जा रहा था और ड्रोन से रात में भी निगरानी की जा रही थी मगर कुलहान में ड्रोन से निगरानी उतना कारगर साबित नहीं हुआ लेकिन लगातार भारतिय सेना भी ड्रोन का अब जो है इस्तमाल कर रहे हैं